दोस्तों हम समको बता है कि aloe vera हमारी skin के लिए बहुत जादा beneficial होता है इसलिए aloe vera को कभी सारे cosmetic products में भी use किया जाता है तेकिन क्या आपको बता है कि aloe vera की soap भी market में आज छुकी है जिसका हम इस वीडियो में review करने जा रहे हैं तो यह जो aloe vera soap है यह आती है herbal trends company की तरफ से इसको काफी interesting way में pack किया होता है तो इसको बाहर निकालने के लिए हमको इसे ऐसे open करना होता है फिर हम इस soap को बाहर निकाल सकते हैं और यह जो aloe vera soap है यह एक brick soap होती है जिसका main advantage यह रहता है कि यह काफी लंबा time चल जाती है चली दोस्तों देखते हैं कि यह aloe vera soap कैसा effect produce कर पाती है उसके क्या-क्य benefits देखने को मिलते हैं चली दोस्तों जल्दी शुरू करते हैं इस वीडियो को चली दोस्तों पहले में soap को यूज़ करके दिखा देता हूँ ताकि आँको पता चल जाए कि इस aloe vera soap में और एक normal soap में क्या फर्क रहता है तो देखिए यह यूज़ करना सेम है जिसे भी किसी normal soap को यूज़ करते हूँ सेम वैसे ही आपको यूज़ करना होता है और फिर जैसे आप इस soap को अपने body पर पलाई करने लग जाओगे तो आप नोटिस करोगे कि यह काफी जाता form पर यूज़ करती है जिससे इस soap का जो cleaning action है वो काफी जवरदस्त बन जाता है तो जो भी आपकी body में impurities, dirt particles जा excessive oils लगे होगे वो साले remove हो जाएगे और इस soap का एक additional benefit यह भी है अगर आप इसे अपने ball पर यूज़ करना चाहो तो आप इसे ball पर भी यूज़ कर सकते हो और के ball में जो भी dandruff गरा होगा वो गयाब हो जाएगा तो एक time पर अगर आपके पास shampoo नहीं भी है उसके जागा पर आप इस soap को use कर पाओगे और फिर थोड़ी देर तक आपको इसे पनी body पर massage करनी होती है उसके बाद आप इस soap को remove कर सकते हो और जैसे आप इस soap को remove कर दोगे इसको जो effect है वो आपको नजर आ जाएगा और दोस्तों मैंने इस soap को continuously 4 days use किया है और मैंने इसके बारे में तीन बातें notice की है पहली बात है कि अगर आपकी oily skin है या फिर अगर आपको जादा पसीना आता है तो उस case में ये aloe vera soap आपके लिए बहुत जादा फैदेबन साबित होने वाली है तो कि aloe vera soap आपकी skin पे जो excessive oils लगे होंगे उसको तर move करेगी साथ ही साथ ये sweat को आने से भी रोकती है तो आप notice करोगे ये उसको काफी देर तक पसीनना भी नहीं आएगा और पसीनने की बदबू भी नहीं आएगी यूँकि काफी अची बात है और इस soap के बारे में दूसरी बात ये है कि आप में इसे कुछ लोग सोच रहे होंगे कि क्योंकि ये एक aloe vera soap है तो हो सकता है हमारी body को early बना दे या फिर उकी body में stickiness effect प्रॉइड करे तो देखिए ऐसा नहीं है यूँकि अगर हम नज़र बारे इस aloe vera soap के ingredients पे तो अब देखोगी किसमें aloe vera के साथ और भी कुछ ingredients का use किया गए यूँकि आपकी body को clean तो करते ही है साथी साथ आपकी body में stickiness effect आने नहीं देते तो इसे use करने के बाद आप देखोगी आपकी body में कोई भी चिपचनापन या stickiness feel नहीं आएगी और यह आपकी skin में काफी अच्छा moisture भी बना के रखती है और इस aloe vera soap के बारे में तीसरी बात यह है यूँकि यह के brick soap है तो यह काफी कम quantity में use होती है इसका main advantage है यह होता है यह काफी लमा time चल जाएगी और इस soap को men, women, बच्चे, बुड़े कोई भी लोग use कर सकते है और यह all skin type suitable है जो के काफी अच्छी बात चलिए दोस्तों अब आप नजर मारते हैं इस aloe vera soap के price पर इसकी quantity होती है 100 grams की इसका यहाँ जो MRP price listed है वो है just 60 rupees तो आप इस soap को online purchase कर सकते हो नीचे video description में आपको link दिया जाएगा तो दोस्तों यह था herbal trends की aloe vera soap का review और मेरे वीडियो आपको अच्छी लगे होगी इसलिए आपस वीडियो को like कर दीजे और दोस्तों मैं आप लोग को बताना चाहूँगा कि मेरे instagram page पे एक giveaway contest चल रहा है तो आप इसमें part लही सकते हो और अपने गर बेठ होए exciting prices जी सकते हो giveaway इसके rules again उसकी सारी information आपको मेरे instagram page पे मिल देगी तो make sure अपने मेरे को instagram पे follow कर रखाओ तो दोस्तों जल्दी मिलेंगे और नी मज़दार वीडियो के साथ तो तो के लिए जाए हिंदे